नमस्कार, स्वागत है आपका DDNews पर। मैं हूं रेशमा आपके साथ। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की हेडलाइंस पर। लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए आज शाम थमेगा प्रचार। 10 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की 93 सीटों पर 7 मई को होगा मतदान। लोकसभा चुनाव के लिए घमासान प्रचार जारी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यूपी के इटावा और धौरहरा में करेंगे जनसभा। रामलला के दर्शन और पूजन के बाद अयोध्या में होगा रोड शो। चुनावी रण में अमित शाह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भरेंगे हुंकार। वहीं Jp Nadda Odisha विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र करेंगे जारी। डॉक्टर एस जयशंकर कटक में पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक में होंगे शामिल। 24 की चुनौती में विपक्ष ने लगाया एड़ी चोटी का जोर। राहुल गांधी तेलंगाना के आदिलाबाद और महबूब नगर में करेंगे रैलियां। सपा, बसपा और आरजेडी के दिग्गज भी कर रहे हैं जमकर प्रचार। जम्मू कश्मीर के पुंछ में वायुसेना के काफिले पर कायराना हमला, एक जवान शहीद, 4 जख्मी। नेताओं ने की हमले की निंदा। काहिरा में जारी गजा युद्ध विराम वार्ता का आज दूसरा दिन। पहले दौर की बातचीत रही सकारात्मक। हमास ने संघर्ष को समाप्त करने की प्रतिबद्धता दोहराई। और आईपीएल के पहले मैच में पंजाब किंग्स और चेन्नई सुपर किंग्स, तो दूसरे मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स और कोलकाता नाइट राइडर्स होंगे आमने सामने। कल आरसीबी ने गुजरात टाइटंस को 4 विकेट से दी शिकस्त। और अब खबरों पर विस्तार से नजर डालते हैं और सबसे पहले बात करते हैं 24 की चुनौती की। लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण का प्रचार आज शाम थम जाएगा। इस चरण में 10 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की 93 सीटों पर 7 मई को वोट डाले जाएंगे। इन 93 सीटों पर मतदाताओं को लुभाने के लिए सभी पार्टियों ने पूरी ताकत झोंक दी है। तीसरे चरण में उत्तर प्रदेश की 10 लोकसभा सीटों पर मतदान होना है।
10 सीटों में संभल, हाथरस, आगरा, फतेहपुर सीकरी, फिरोजाबाद, मैनपुरी, एटा, बदायूं, आंवला और बरेली शामिल हैं। सभी की नजरें समाजवादी पार्टी के गढ़ मैनपुरी सीट पर है। सपा ने यहां से अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव को मैदान में उतारा है। वहीं इस चरण में गुजरात की 25 लोकसभा सीटों पर भी वोटिंग होगी। इसके अलावा कर्नाटक की 14, महाराष्ट्र की 11 और मध्य प्रदेश में 9 सीट, छत्तीसगढ़ में 7, बिहार में 5, असम और पश्चिम बंगाल में 4-4 सीटों पर और गोवा, दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव में 2-2 सीटों पर भी मतदान होगा। लोकसभा चुनाव के बाकी बचे चरणों के लिए प्रचार अपने चरम पर है। भाजपा के स्टार प्रचारक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एनडीए उम्मीदवारों के पक्ष में लगातार जन समर्थन जुटा रहे हैं। पीएम आज उत्तर प्रदेश में धुआंधार प्रचार करेंगे। पीएम आज सबसे पहले यूपी के इटावा में जनसभा करेंगे। भाजपा ने यहां से पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री और मौजूदा भाजपा सांसद प्रोफेसर रामशंकर कठेरिया को फिर से मैदान में उतारा है। इसके बाद प्रधानमंत्री सीतापुर पहुंचेंगे, जहां वो हरगांव स्थित लेगून फील्ड में जनसभा को संबोधित करेंगे। यहीं से प्रधानमंत्री एक साथ 4 लोकसभा क्षेत्रों सीतापुर, धौरहरा, खीरी और मिश्रिख के मतदाताओं को विजय संदेश देंगे। दिन के अंत में पीएम प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या धाम पहुंचेंगे। पीएम अयोध्या में श्री राम मंदिर में पूजा अर्चना करने के बाद एक रोड शो करेंगे। चुनावी घमासान में सभी राजनीतिक दल ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं। बीजेपी के स्टार प्रचारक और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में रैली करेंगे। अमित शाह आज एनडीए और बीजेपी प्रत्याशियों के समर्थन में 4 चुनावी रैलियां करने वाले हैं। वे आंध्र प्रदेश में हिंदूपुर लोकसभा क्षेत्र में एक सार्वजनिक बैठक को संबोधित करेंगे और एनडीए प्रत्याशी के समर्थन में चुनाव प्रचार में भाग लेंगे। वहीं तेलंगाना में अमित शाह 3 चुनावी रैलियों में मतदाताओं को संबोधित करने वाले हैं। केंद्रीय गृह मंत्री की आदिलाबाद, निजामाबाद और मलकाजगिरी में चुनावी रैली है। वहीं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज ओडिशा में प्रचार अभियान की कमान संभालेंगे। जेपी नड्डा राज्य विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र देंगे। साथ ही और राज्य विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी का घोषणा पत्र भी जारी करेंगे। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर भी आज ओडिशा के कटक में पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक में शामिल होंगे और चुनावी रणनीतियों पर चर्चा करेंगे। वहीं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव आज राज्य में पार्टी के प्रचार अभियान को धार देंगे। वे सागर जिले में एक जनसभा को संबोधित करेंगे और पार्टी के पक्ष में जनता से वोट की अपील करेंगे।
लोकसभा चुनाव के लिए सभी दलों का धुआंधार प्रचार जारी है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी आज तेलंगाना में चुनाव प्रचार करेंगे। राहुल गांधी तेलंगाना के आदिलाबाद और महबूबनगर में जनसभा को संबोधित करेंगे। और 7 मई को लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण में मध्य प्रदेश की जिन 9 सीटों पर मतदान होना है, उनमें मध्य प्रदेश की हाई प्रोफाइल मानी जाने वाली गुना लोकसभा सीट भी शामिल है। गुना लोकसभा सीट से इस बार बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को मैदान में उतारा है। वहीं कांग्रेस ने बीजेपी से कांग्रेस में आए यादवेंद्र सिंह यादव को टिकट दिया है। आइए ग्राउंड जीरो से हमारे संवाददाता की रिपोर्ट में जानते हैं इस सीट के सियासी समीकरण।
मध्य प्रदेश के मालवा चंबल का प्रवेश द्वार कहा जाने वाला गुना संसदीय क्षेत्र प्रदेश के उन चुनिंदा इलाकों में शामिल है जो कई विविधताएं खुद में समेटे हुए है। ये क्षेत्र मालवा का स्वाद महसूस कराता है तो चंबल के तेवर भी जीता है। बुंदेलखंड की तहजीब भी यहाँ देखने को मिलती है तो राजस्थान के खान पान और पहनावे की झलक भी यहाँ आसानी से देखी जा सकती है। बात करें गुना लोकसभा सीट के इतिहास की तो लगभग पूरे कालखंड में यहाँ ग्वालियर राजघराने के सिंधिया राज परिवार का ही वर्चस्व रहा है। गुना लोकसभा सीट का सिंधिया राजघराने की 3 पीढ़ियों ने प्रतिनिधित्व किया।
2019 के लोकसभा चुनाव में ज्योतिरादित्य सिंधिया को कांग्रेस की टिकट पर हार का मुंह देखना पड़ा। एक बार फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी के टिकट से यहां पर मैदान में हैं। वहीं उनके सामने कांग्रेस के यादवेंद्र सिंह यादव यहां पर मैदान में हैं, जो कि कुछ समय पहले बीजेपी से कांग्रेस में शामिल हुए हैं।
हालांकि ज्योतिरादित्य सिंधिया अब भाजपा की ओर से मैदान में हैं। परिवार की विरासत, क्षेत्र में किए गए विकास कार्य और मोदी की गारंटी को लेकर सिंधिया अपनी जीत का दावा करते नजर आ रहे हैं।
मोदी जी देश को बढ़ा रहे हैं, नए यूनिकॉर्न्स बन रहे हैं, देश आगे बढ़ रहा है। 11वीं आर्थिक महाशक्ति के रूप से आज 5वीं बड़ी बन गई है, तीसरी वाली बड़ी बनने वाली है। ये कांग्रेस गड्ढे में इस देश को ले जाना चाहती है।
उधर कांग्रेस ने हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा से आए यादवेंद्र सिंह यादव को अपना उम्मीदवार बनाया है। इलाके में यादव वोटर्स की बड़ी संख्या को देखते हुए कांग्रेस इस बार भी उलटफेर की ओर देख रही है। वहीं यादवेंद्र लोगों की नाराजगी, बेरोजगारी और विकास की अनदेखी को लेकर अपने पक्ष में वोट मांग रहे हैं।
किसानों के लिए जो मुझसे हो सकेगा, जो तालाबों की बात हो या नहरों की बात हो, जो इस क्षेत्र के लिए हो सकेगा किसानों के लिए, पहली प्राथमिकता पर हमारे किसान रहेंगे। दूसरा, हमारे युवा और बेरोजगार रहेंगे। हमारे क्षेत्र के युवाओं को दूसरे राज्यों में, दूसरे शहरों में काम के लिए पलायन ना करना पड़े, तो हमारे क्षेत्र में हम ऐसा क्या क्या कर सकते हैं जिससे हमारे क्षेत्र के युवाओं को यहीं पर घर में रहते हुए रोजगार मिल सके, उसके लिए हम प्रयास करेंगे।
दूसरी तरफ इलाके के मतदाता भी यहां किए गए विकास कार्यों के साथ ही मोदी की गारंटी पर ही अपना मन बनाते हुए दिख रहे हैं। हालांकि कई लोगों का कहना है कि इलाके में अभी भी कई काम किए जाने बाकी हैं।
गुना के लोगों के मन में तो एक राम मंदिर बहुत बड़ा मुद्दा था, वो सॉल्व हो गया। और चूँकि गुना एक बीजेपी का गढ़ रहा है और इसमें इसी गढ़ के बीच में भारतीय जनता पार्टी ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट दिया है, तो मेरे हिसाब से तो उन्हीं के पक्ष में ज़्यादा माहौल चल रहा है।
ये इस बार कांग्रेस जीत सकती है यहाँ से, क्यों उनने कुछ कराया नहीं है जो पहले सांसद थे उनने। अब ये जो दूसरे बनेंगे उनको देखेंगे।
गुना में इस बार कमल का फूल खिलेगा और बहुत प्रचंड बहुमत से खिलेगा और सभी जनता बहुत खुश है। गरीब जनता के लिए राशन भी है, कुटीर है, आवास सभी है, किसान के लिए सम्मान निधि है।
टक्कर का मुकाबला है। अब की बार सिंधिया जी जो खड़े हुए हैं, उनने विकास का कार्य किया है, विकास हुआ है, बीजेपी वालों ने विकास किया है।
अब बात करें गुना संसदीय क्षेत्र की, तो यहाँ 8 विधानसभा सीटें आती हैं, जिनमें गुना, बमोरी, अशोकनगर, मुंगावली, चंदेरी, शिवपुरी, कोलारस और पिछोर शामिल है। इस सीट के लोकसभा इतिहास पर नजर डालें तो सिंधिया राजघराने का ही दबदबा देखने को मिला है। 1957 में गुना लोकसभा सीट पर कांग्रेस की ओर से विजया राजे सिंधिया ने जीत हासिल की। वहीं 1962 में इस सीट से कांग्रेस के राम सहाय पांडे सांसद चुने गए। इसके बाद 1967 में स्वतंत्रता पार्टी की ओर से विजया राजे सिंधिया कांग्रेस के डीके जाधव को शिकस्त देकर सांसद बनी। इसके अलावा 1971 में विजया राजे के बेटे माधवराव सिंधिया मैदान में उतरे और जनसंघ के टिकट पर यहां से जीत हासिल की। माधवराव सिंधिया 1977 के चुनाव में निर्दलीय निर्वाचित हुए। इसके बाद माधवराव सिंधिया ने 1980 में कांग्रेस के टिकट पर यहां से लड़ते हुए जीत हासिल की। 1984 के चुनाव में कांग्रेस के महेंद्र सिंह ने जीत दर्ज की। वहीं 1989 से लेकर 1998 तक भाजपा के विजय राजे सिंधिया ने यहां जीत का परचम लहराया। 1999 के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर कांग्रेस के दिग्गज नेता माधवराव सिंधिया ने यहां से जीत दर्ज की। इसके बाद 2002 से लेकर 2014 तक कांग्रेस के ज्योतिरादित्य सिंधिया ने इस सीट से जीत हासिल की। वहीं 2019 में ज्योतिरादित्य सिंधिया को हराकर भाजपा के केपी यादव सांसद चुने गए। गुना लोकसभा सीट से अजीत द्विवेदी की रिपोर्ट, DDNews.
और मध्य प्रदेश में लोकसभा की कुल 29 सीटों पर 4 चरणों में मतदान हो रहा है। पहले 2 चरणों में कम मतदान हुआ। मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए चुनाव आयोग तमाम तरह के प्रयास कर रहा है। कई सामाजिक व व्यापारी संगठन भी ज्यादा से ज्यादा मतदाताओं की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए अनोखे प्रयोग कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के गुना में व्यापारी वर्ग ने अनूठी पहल की है। उद्योग एवं व्यापार महासंघ गुना के व्यापारियों ने मतदान करने वाले लोगों को विशेष डिस्काउंट देने के लिए स्कीम निकाली है। देखिए गुना से हमारे संवाददाता अजय द्विवेदी की ये खास रिपोर्ट।
मतदान प्रतिशत को बढ़ाने के लिए और वोटरों को सहूलियत देने के लिए गुना में व्यापार और उद्योग महासंघ ने अनोखी पहल की है। यहाँ पर डिस्काउंट जो है रखा गया है, 5 से लेकर 35% तक का डिस्काउंट यहाँ पर जो व्यापार उद्योग महासंघ है उसने यहाँ पर रखा है। और तमाम दुकानें जो है, दवाई से लेकर कपड़ों की दुकानें हैं और जो डेली नीड्स की दुकानें हैं, उनमें ये डिस्काउंट रखा है संघ ने। और ये कोशिश की गई है कि जो यहाँ पर 7 मई को यहाँ मतदान है गुना में, और जो यहाँ मतदाता आएंगे मतदान करने के लिए वो प्रेरित हों ज़्यादा से ज़्यादा। साथ ही पोलिंग बूथ के आसपास क्योंकि धूप बहुत होगी, इसलिए वहाँ पर पीने के पानी की व्यवस्था और जलपान की व्यवस्था भी वहाँ पर की गई है। क्या आपका ये कॉन्सेप्ट है और क्यों आपने ये किस तरह की तैयारी कर रहे हैं 7 मई की मतदान को बढ़ावा देने के लिए?
देखिए, जिला प्रशासन चिंतित था, लगातार वोटिंग परसेंटेज डाउन हो रहा था, तो इसको लेके कल एक कलेक्ट्रेट सभागार में मीटिंग बुलाई गई थी और व्यापार एवं उद्योग महासंघ के तत्वावधान में मीटिंग का आयोजन हुआ था। तो वहां पर हमसे सुझाव मांगे गए थे कि कैसे मतदान प्रतिशत बढ़ाया जाए। उस पर से हम लोगों ने वहां सुझाव दिया कि हमारे पास तो सामान है, हम विक्रेता हैं, तो हम निश्चित तौर पर यह कर सकते हैं कि अपनी सामग्री पर हम कुछ ना कुछ डिस्काउंट ऑफर कर सकते हैं। तो हमारा ये प्रस्ताव प्रशासन को पसंद आया और वहां पर उपस्थित हमारे 40 से 50 व्यापारियों ने तुरंत अपनी सहमति दी और गिफ्ट हैम्पर 5% से लगा के 30-35% तक डिस्काउंट 7 तारीख के लिए सबने अपनी सहमति से वहां पर लिखाया।
केमिस्ट एसोसिएशन 4, 5, 6 और 7, 4 दिन के लिए स्पेशल डिस्काउंट दे रही है 5% का। हमारी कुछ सेल्फी पॉइंट बनाए हुए हैं हमने शहर में, वहाँ पे जो भी आदमी जाए अपना फ़ोटो खिंचवा के लाए, मोबाइल में हमें फ़ोटो दिखाए और 5% डिस्काउंट पाए।
जितने भी हम व्यापारी हैं सभी लोग 30-25% में वैसे नॉर्मल डिस्काउंट देते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा और एक्स्ट्रा कुछ दें तो हमने घर से और 5% एक्स्ट्रा और दे के लोगों को लुभाने के लिए, इससे कि लोग वोट करें, अपने उंगली पर निशान दिखाएं और 7 तारीख के दिन हमारे पास आएँ और हमको जितना होगा 30% तक हम उनको डिस्काउंट देंगे ही देंगे।
जो भी कस्टमर आ रहा है, हम तो कह रहे हैं भाई मतदान अवश्य करो, उंगली दिखाइए, 10% की फ़ायदा लीजिए।
जागरूक तो होंगे लोग, क्योंकि डिस्काउंट कोई भी मिलता है तो लोग उसको थोड़ा सा अवेयर होके लेते हैं पॉजिटिवली, तो बढ़िया है अगर ऐसा कुछ ट्रेडर्स लोग कर रहे हैं अपने तरफ से एफर्ट्स।
सर मेरे को बहुत अच्छा लगा कि वोटिंग की पहली बार देखा है कि डिस्काउंट दुकानदार समिति दे रहे हैं।
प्रशासन भी लगातार प्रयास कर रहा है, तमाम माध्यमों से वोटर्स अवेयरनेस प्रोग्राम चला रहा है, तो व्यापारी भी पीछे नहीं है और वो भी लगातार कोशिश कर रहे हैं कि जो वोटर्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 7 मई को मतदान करने के लिए पोलिंग बूथ पर पहुंचे। कैमरामैन मोंटी सिंह के साथ अजीत द्विवेदी, DDNews, गुना, मध्य प्रदेश।
और यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं। आप देखते रहिए DDNews.
स्वाद से सबको दीवाना कर दे, दीवाना कर दे।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
मैं क्या जी सब जानते हैं, जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
तेरी होने वाली मदर इन लॉ कुछ ज्यादा ही ट्रेडिशनल है।
ट्रेडिशनल लोग ज्यादा इमोशनल होते हैं।
तो भाई साहब अब कोई किसी की लाइफ में आग नहीं लगा पाएगा। समर कूल, जो हर दिल करे कबूल।
अरे राहुल कहाँ भागे जा रहे हो इतनी बारिश में?
जी, अरे पापा बस वोट डाल के आया।
बेटा मौसम देख, अभी जाना जरूरी है क्या?
पापा पहले बरसात के समय कैसे कच्चे मकान में सब पानी पानी हो जाता था, अब जिसने हमें पक्की छत दी है उसे वोट भी तो भाग के ही जाके देना होगा ना। तो आप भी चलो ना मेरे साथ।
हाँ हाँ चल रहा हूँ, चल रहा हूँ, चल।
जिसकी गारंटी ने जिंदगी संवारी, उसको वोट देने की गारंटी हमारी। कमल का बटन दबाएं, भाजपा को जिताएं।
और छत्तीसगढ़ के सीएम विष्णुदेव साय राज्य में धुआंधार प्रचार कर रहे हैं। DDNews से बात करते हुए मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने दावा किया कि छत्तीसगढ़ की सभी 11 लोकसभा सीटें भाजपा जीत रही है।
इस वक्त हमसे बातचीत करने के लिए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय हैं, जो लगातार धुआंधार प्रचार कर रहे हैं। सर, किस तरह से देखते हैं इस चुनाव को?
बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने का चुनाव है। 10 वर्षों में प्रधानमंत्री जी ने देश के गांव, गरीब, किसान, मजदूरों के लिए चिंता किया है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इसको मूल मंत्र मानते हुए उन्होंने काम किया है। राम मंदिर का निर्माण यहाँ संभव हुआ है। जम्मू कश्मीर से धारा 300 हटी है और भी बहुत बड़े बड़े काम हुए हैं। और आगे चल के तीसरी बार जब प्रधानमंत्री बनेंगे तो Bharat देश को विकसित भारत के रूप में खड़ा करना है 2047 तक, और आने वाले 5 वर्षों में देश को तीसरा सबसे बड़ा आर्थिक ताकत बनाना है। तो ये सब काम नरेंद्र मोदी ही कर सकते हैं और इसको देश की जनता और छत्तीसगढ़ की जनता भली भांति जानती है।
अब की बार 400 पार,
बिल्कुल, अब की बार 400 पार।
कितनी सीट छत्तीसगढ़ में?
छत्तीसगढ़ में 11 सीट।
ये थे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जो विष्णुदेव साय थे, जो साफ तौर पे दावा कर रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में इस बार बीजेपी 11 सीट जीतेगी। Somesh Patel, DD news, Chhattisgarh.
और 7 मई जैसे जैसे तीसरे चरण के मतदान की तारीख नजदीक आती जा रही है, राजनीतिक पारा न केवल सभाओं या रैलियों में चढ़ता नजर आ रहा है, बल्कि सोशल मीडिया पर भी लगातार धुआंधार प्रचार का दौर जारी है। DDNews की टीम ने गुजरात में कांग्रेस और भाजपा के सोशल मीडिया वॉर रूम का जायजा लिया। आइए देखते हैं ये खास रिपोर्ट।
आप सभी को सोशल मीडिया पर चुनावी पोस्ट लगातार नजर आ रहे होंगे, कहीं मोदी की गारंटी तो कहीं न्याय पत्र। सोशल मीडिया के जमाने में चुनाव लड़ने का तरीका मतदाता का दरवाजा खटखटाने से लेकर माइक्रो टारगेटिंग तक काफी बदल चुका है और इसीलिए अब सोशल मीडिया और चुनाव प्रचार का गठबंधन अटूट हो गया है। Social media war room Gujarat के पार्टी हेडक्वार्टर से ऑपरेट कर रहे हैं। यहाँ एक्सपर्ट्स को काम दिया जाता है जो रील्स, यूट्यूब शॉर्ट्स बनाते हैं, ग्राफिक्स डिजाइन करते हैं, मीम्स और पोस्ट के कंटेंट पर विचार करते हैं। गुजरात कांग्रेस के प्रवक्ता हिरेन बैंकर बता रहे हैं कि कैसे कांग्रेस की रील्स पर अच्छे इंसाइट आ रहे हैं और वॉर रूम में बैठी एक स्पेशल 26 की टीम सभी 26 लोकसभा बैठकों तक टारगेटेड मैसेज भेज रही है।
संवाद की बात कांग्रेस पक्ष करती है, रियल वर्ल्ड की बात करती है और रियल वर्ल्ड में भी कांग्रेस धरातल पे लोगों के साथ जुड़ी हुई है, रील में भी जुड़ी हुई है और सोशल मीडिया में भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। जहां बीजेपी 1 लाख रुपया खर्च करती है, कांग्रेस 1 रुपये में अपना गुजारा चला रही है। पूरा हमारा जो स्पेशल 26 जो है वो कांग्रेस के आगेवान कार्यकर्ता है, यहाँ पर खुद की स्वयं सेवक खुद के जेब से यहाँ पर काम कर रहे हैं।
भाजपा भी लगातार अपने स्टार प्रचारकों की हर एक बात को सोशल मीडिया पर रील्स और शॉर्ट्स वीडियोस के माध्यम से फैला रही है। गुजरात में भाजपा के सोशल मीडिया प्रमुख मनन पटेल ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वीडियोस पर सबसे ज्यादा यूजर्स एंगेजमेंट देखने को मिलते हैं।
वॉर रूम में हमारा 18 से 20 लोगों का जो स्टाफ है वो बेसिकली कंटेंट क्रिएट करता है। मेरी विचारधारा के हिसाब से, पार्टी की विचारधारा के हिसाब से क्या टीवी पे जाएगा, क्या सोशल मीडिया में जाएगा, कैसी बातें होनी चाहिए, लोग क्या सोचेंगे, ये सोच के हम लोग सारे कंटेंट क्रिएट करते हैं। तो बेसिकली वीडियो एडिटिंग से लेके, ग्राफिक मेकिंग से लेके, मीम से लेके, रील्स से लेके, LIVE से लेके सारी कुछ चीज़ें, कंटेंट क्रिएशन से लेके सारी कुछ चीज़ें यहीं होती है।
हैशटैग की जंग हो या मीम्स से पलटवार, सोशल मीडिया की हर एक गतिविधि को तुरंत ही मतदाताओं की प्रतिक्रिया मिलती है। पिछले कुछ वर्षों में राजनीतिक पार्टियां भी मतदाता की सोशल मीडिया एक्टिविटी को समझकर बेहतर यूजर इंगेजमेंट लाने में सफल रहे हैं।
पहले अगर हम देखते थे चुनाव में रैलियां होती थी, जनसभाएं होती थी, रोड शोज होते थे, जहां लोगों की भीड़, सीटियां और तालियों की गड़गड़ाहट पैमाना होती थी कि कितना समर्थन मिल रहा है। आज के जमाने में उसका स्वरूप बदल गया है। रील्स पर कितने लाइक आ रहे हैं, कितने रीट्वीट्स हो रहे हैं, कितने व्यूज आ रहे हैं, वो पैमाना है कि किस किस्म का समर्थन या लोग किस चीज को पसंद कर रहे हैं या लोग किस बात को और किस मुद्दे का समर्थन कर रहे हैं। कैमरा पर्सन लक्ष्मण राजपूत के साथ मैं मेघना देव, DDNews, Ahmedabad.
तो ये थी 24 की चुनौती से जुड़ी कुछ खबरें। आइए आगे बढ़ते हैं। जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले में शाह सितार के पास आतंकवादियों ने वायुसेना के काफिले पर हमला कर दिया। आतंकवादियों के साथ गोलीबारी में वायुसेना के 5 जवान घायल हो गए, जिनमें से एक जवान शहीद हो गया। कई नेताओं ने हमले की कड़ी निंदा की है। और खेल की खबरों में इंडियन प्रीमियर लीग में आज 2 मुकाबले खेले जाएंगे। दिन के पहले मैच में चेन्नई सुपर किंग्स और पंजाब किंग्स की टीम आमने सामने होंगी। मौजूदा सीजन में पंजाब किंग्स के मुकाबले चेन्नई सुपर किंग्स का सफर बेहतर रहा है। अंक तालिका में 5वें पायदान पर काबिज चेन्नई की टीम ने अब तक 10 मुकाबले खेले हैं, जिनमें से उसे 5 में जीत और 5 में हार झेलनी पड़ी है। दूसरी ओर पंजाब की टीम अब तक खेले गए 10 मैचों में से 4 ही जीत पाई है और ये टीम अंक तालिका में 8वें स्थान पर है। वहीं आज दिन का दूसरा मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच खेला जाएगा। दोनों टीमों का सफर इस सीजन में शानदार रहा है। कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करें तो ये टीम 14 अंक लेकर तालिका में दूसरे पायदान पर काबिज है। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स 12 अंक के साथ तालिका में तीसरे स्थान पर मौजूद है। आज होने वाले मुकाबले में जीत के साथ दोनों टीमों की कोशिश प्लेऑफ में पहुंचने की अपनी दावेदारी मजबूत करने की होगी। और अब आप देखिए देश भर के मौसम का हाल और फिलहाल हमें यहीं अनुमति दीजिए। नमस्कार।